अगर आपको भी हमारे नए वीडियोस देखने के लिए नहीं मिल रहे हैं तो हमारे वीडियोस के नीचे दिये गए सब्सक्राइब बटन को दबा कर घंटे बटन को जरूर दबा दें नहीं तो आपको हमारे नए वीडियोस की सूचना नहीं मिल पाएगी सुधान शुद्रिवेदी जीट का जब आप पत्थर से देंगे इमरान खान वहाँ पर अपनी जनता के लिए चाहे आँखों में दूल जोकने के लिए ही सही जबरदस तेवर में बोल रहा है क्या काठ है आपके पास इस प्रोपग्यांडा का देखे पाकिस्तान की इस्थिती और भारत की इस्थिती में किसी प्रकार की कोई तुलना नहीं है हमने जो करना था हमने कर दिया है समिधान सम्मत किया है नियमानुसार किया है और पाकिस्तान की हालत तो क्या है बताईए जंग की बात तो तब होती है जब डिप्लोमेसी में कहीं आप इस्टेंड कर रहे हो कोई उनके साथ है और नेशन में इस्लामिक कॉन्फरेंस कुछ नहीं बोला तमाम उनके साथ ही वो कहते हैं बर्राय सगीर का नक्षा बदल देंगे बर्राय सगीर कहते है उर्दू में भारती उप महादीव को भारती उप महादीव के दो बड़े मुस्लिम देश अफगानिस्तान और बंगला देश भारत के साथ और कहते हैं पाकिस्तान आतंगबाद फैला रहा हमारे हाँ अब आप आईए सबसे बड़ा उनका साथी कौन हम सफर हम नियाला हम पियाला यूनाइटेड अरव अमीरात वो बजाए उनका साथ देने के मोदी जी को आडर आफ जायत दे रहा है टरंप ने तो सीधे कह दिया बिटा आपने आप समाल लो अब देखिए चाइना ने क्या किया चाइना ने एक लिप सर्विस की और अपना काम किनारे कर दिया इसलिए मैं कहता हूँ कि मोदी जी ने जो चाल चली है वो गजब की चली है इसे एक पंक्ति में कराएं चाओंगा कि शतरंज बिछा कर वहां बैठा था जमाना लगता था कि मुश्किल है आतंकी को हराना मोदी ने मारा दाओं की उल्टी सभी की चाल राहुल हुए बेसुद और इमरान है बेहान इरफाल हपीज लोन साथ मेरे साथ बोलिए हम पी ओ के लेके रहेंगे देखिए हम तो उसमें आपके साथ है लेकिन सबसे पहले आपके मन की बात नहीं है बोले देखिए हम लेके रहेंगे पीओ के लेकिन उससे पहले में अब बज़वराबाद पर आप आप सुनिए ना यही तो यही तो बोलिए ना से हम लेके रहेंगे पी ओके मैं कहता हूँ जो आज मैक्सिमम हमारा मीडिया इद्धास आपको माफ नहीं करेगा सवाल पूछ नहीं आप सारे बारत सरकार के प्रवक्ता बने हुए हैं हम भी आपके प्रफगेल्दावालों को माफ नहीं करेंगे हम पर थोड़ी सी धया किया करें हम इभी अपना जो जो जमीनी सितित्य उसको सांग रहे हैं पर पूछ लिया तो आपको इतना दर्द लगया आप मेरी बात सुनिये ना आप जब आप रोप लगा रहे हैं तो आपको सुनना पड़ेगा कि जो बारत का समीदान है आर्टिकल टू और शेडूल वन उसमें जो टेरिटरी डिफाइन हुए उन्होंने उसको बारत का हिस्सा नहीं माना है किसको जो उनके पास है पहले वो समीदान में संशोदम करें दूसरी बात तभी प्रस्ता होते हैं जब समीदान रिकरग्नाइज नहीं करता तभी प्रस्ता हुए दूसरी बात जो काल रे और्गनाज़ेशन एक्ट बना हमारे 1200 स्केर माइल से अकसाई चीन दर्तिकिन के पास चैना के पास 432,000 स्केर माइल से पफाफ सिंह नहीं हुआ है आप पाकिस्तान पर सवदरे करेंगे वारे पारा किस्तान के प्रवक्ता वर्च्त likenAg आप चीन का पक्ष रखने लगें, आप खुल गई आपकी पोल एक बनेक पे इनकी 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 पार्शल्टी देखें, कितने महतवपूर प्रश्ण मैंने पूछा, मैंने पूछा जो कद्री और गनाइजेशन अप्ट है उसमें अक्साइचीन की बात क्यों नहीं आई, पाक यह जानता होगा, वो यह जानता होगा कि प्रस्ताओ तभी पारित हुए 94 में, क्योंकि Constitution रेकिनाइज नहीं करता है, आप देखिए, तो मैं कहता हूँ समेदान को संशोधन करें, अक्साइचीन को इसकी दर्ती बनाएं, दूसरे दिन हमारे विदेश मंतरी क्यों वहाँ प होगा, एक बात, दूसरी बात में आप से पूछना चाहता हूँ, आपको यह छोटी बात लगती है, कि स्विक्त राष्ट में सथ साल के बाद चर्चा होती है कि चैना कहता है विवादित है, अनेक्से बात रद हो गई, और जो सुदान्चु तर्वेजी कोलते है, जिन मु होती है, जब तिलांगा ना बनता, ऐसी बात नहीं होती है, कश्मीर एक मुदा है, मेरे भाईयों, मैं आप से पूछना चाहता हूँ, कितने लोग जानते है, हिंदुस्तान में स्थिक्त राष्टिक के लोग कहां बैठे है, बताईए, किस जगा पर हिंदुस्तान में, आपको बता रेना चाहता हूँ, जैसे कुछ चीजे इतिहास का पात्र हो जाती है न, जो कॉंग्रेस पार्टी भी दिरे-दिरे हो रही है, वैसे वो इतिहास का विचरता यूनाइटेड नेशन में बैठे है, जो इन्होंने बात कही, उसकी बात को मैं आज की UAPD को याद दिराना चाहता हूँ, दुनिया में कोई उधारन बताइए, जहां जीता हुआ देश, बड़ा और ताकतवर देश, जिसकी फौच जीत रही हो यूनाइटेड नेशन्स में गया था, हम गये थे, जवालल नेहरू जी गये, जिसकी बात के लिए, हमारे माराजा ने, और चुचेंगे, एक हाल करेंगे, तभी टेंपरी ने रिखा था, लेकिन उसके बाद, अभी तक आपने उस समस्या का समाधार देंगे, जो भी हमारे पास संभा होगा, हम आपको देंगे, लेकिन आज जो आपने किया है, बले ही बल्ग के जोर पे आप कश्बीर को बंद रख करते थे, आज हम भी आप से दूर हो रहे हैं, खाने को दाना नहीं है, प्रधान मंत्री के दफ्तर के बिजली बिल के लिए पैसे नहीं है, और आप लो गजदवी मिसाईल जैसे हुलजड़ी उड़ा कर ये सोच रहे हैं कि डर और खौफ पैसा करेंगे, क्या आपका मुल् प्रिक है और हमने अपना सिल्फ डिफेंस करने के लिए बनाया है, क्योंकि इंडिया ने नुकलिर वैपन बनाया, इंडिया ने मिसाईल प्रोग्रम डवेलप किया, तो पाकिस्तान के पास कोई आप्शन नहीं था कि इसके हम रास्ता अपनाते, तो हमें फोर्स किया गया इस सारी पुजिशन में लाकर, आज जहां पर पाकिस्तान और इंडिया के दरमयान जंगे हो चुखी है, और पाकिस्तान मसलसल कई दफ़ा से कह रहा है, कि आएं बैट के बात करें, लेकिन इंडिया पिछले 20 साल से कोई ना बात करना चाहता है, ना डिसकेशन है, और जित कैसे बतलती है, कैसी अजीब बात बोल रहे हैं, देखें, पहली बात तो यह है, कि जो बिजली का बिल है, वो प्रामिस का काम है, वो दे रहेगा, मैं उनका, यहां पे उनका स्पोर्परसन नहीं हो, वो खुदी फैसला कर लेंगे, दिवारी आ हो गए हैं क्या, हर मुल्क म इसी चीज़ा चलती है, हमारे मुल्क में भी चलती है, इस पी कोई मसला नहीं है, अदारों के मसले हो जाते हैं, तो बिजली आज तक पैसे देते रहे हैं, तो बिजली चलती रही है, और अगर आपको ज़्यादा फिकर है, तो आप बिल के पैसे बेज़ेंगे, आपको ही हो रही है, इमरान खान का बिल, आप जहां पर भी जाएं, इंटरनेट में यही चर्चा है, कि बिल नहीं दे पारे हैं, आप बिजली का पाखिस्ता, अब देखिए, पहली बार आपकी पलके तो जुकी थोड़ी शर्म से, यह शर्म की नहीं है, यह मज़े की हैं, मुझे नहीं देखना चाहते, जो चर्मरारा है आपके चारो तरह, आप उस अर्थवेवस्ता को नहीं देखना चाहते, जिसमें पाकिस्तान की ऐसी हालत हो गई है, कि दूसरे मुलकों के पास जाकर उसे गड़गड़ा कर पैसे लेना पड़ता है, कमर चीमा, यह बताएए, बिला की बाते करते रहते हैं, क्योंकि उनके वालत और फुपो जेल में हैं, तो उनके लिए मसले चल रहे हैं, तो लहाज़ा यह चलता रहेगा, आपोजिशन ऐसी बाते करती रहती है, और हमारा मकाबला इंडिया के साथ है, हम चाहते हैं, कि इंडिया से जंग ना हो, अमन की ब बोल रहें, आपके प्राइमिनिस्टर बोल रहें, आपके प्राइमिनिस्टर बोल रहें, मैं उस घर्म को इस्तेमाल नहीं कर सकता, मेरी फाइनिशल केपिविलिटी नहीं है, आपके प्राइमिनिस्टर बोल रहें, मैं गड़े पे चलूँगा, आपके प्राइमिनिस्टर पर आते हैं कमरची माँ आपने कितनी बेहुद्दा आप मैंसोस था थोड़े बहुत पढ़े लिके हो आपने का कश्मीर का स्टेटिस बदल दिया साब 1947 से कश्मीर का एक ही स्टेटस है जमू एंड कश्मीर जिस दिन एक्सेशन डॉकुमेंट साइन हुा था उससे लेके आज तक भारत का टूटांग है और सदियों में भारत का था ऐसा नहीं है जैसे पूरा भारत साइसे जमू एंड किश्मीर था अब आप लोगों को ये पता नहीं अपनी दरसल जो प्राइम मिनिस्टर इमरान खान कर रहे ना वो ये कर रहें कि आप सब का बेवकूब बना रहे ह हकीकत का सामना नहीं कर रहें वो खुद एक पपिट हैं वो पप्पू हैं पप्पू तो वो हैं वो पप्पू हैं आपकी फौज के वो पप्पू हैं आपकी आईसाई के वो रियल पप्पू हैं मैं आपको सच बता रहा हूं रियल पप्पू तो वो हैं क्योंकि वो मुख है देखिए ना आपकी पॉज की कामिएत है ना आपकी एकॉनिक कंडिशन परमिट करती है ना आपकी ठेश में यूनिटी है अरे आप देश मे इतनी बरी तरह बटे हुए है आज भारत बहुत veramente है कमर चीमा ये भारत बहुत मजबूत है भारत की एकॉनमी मजबूत है भारत की नेशनल पाउर मजबूत है आप समझनी रहे भारत की इंटरनेशनल रीच बहुत मजबूत है अब आपके पास कोई चारा नहीं है भाई चारा करके बोलो इमरान खान को समझोता करके चुप च 86 में उन्होंने अंडिये को सलूट करके कहा था मैं सलूट कर रहा हूं जब तक अंडिये है नेशनल डिफेंस अकेडमिया भारत मजबूत है और जब तक भारत मजबूत है ये सब कोंटिनिक जिन्दा है आई सलूट एट प्रिगेडिये तो आप लोग हो नहीं तो आपका कोई अस्तित्वी नहीं है आपका आप सब भारत के चारों तरफ जिन्दा हो सुधानशु जी देखे आजना जी पाकिस्तान दुनिया का एक ऐसा विचित्र मुल्क है जो बड़ी गलत फहमी में जिन्दा रहता है अभी जो कमर जीमा साब बोल गए मैं पहली बात तो बताना चाहता हूँ जो पाकिस्तान की गलत फहमी है वो यह है आपको ध्यानों यह अगस्त का महिना है भारत का स्वतंता दिवस पंदर अगस्त को होता है लोग कहते हैं कि भाई पाकिस्तान का स्वतंता दिवस थोड़ी हुए थे आपका पहले वजूद ही नहीं था तो आजात कहां से होते अब उसके बाद आप देखिए अभी आपने कहा कि बिलावल भुट्टो जो है यह तो पपू है और हमारे यहां भी आपने पपू का यह दे भी हमारे यहां उस पर रोक है उस शब्द पे तो मैं कहना चाहता हूं भाईया यह पपू का मेंचन उस खत के मजमून में क्यों था जो आपने गिड़गडाते हुए लिखा है यूनाइटेड नेशन्स को और याद करिए आपके जो पपू है ना इनकी माता जी मरहूम बेनिजीर भुट्टो 1990 का दशक था जोनोंने पाकिस्ता से सेंटरल इशू हो गया यूनिय टेरिटरी बन गया और आपकी घास खाने की नौबत आ गई अगर अमरीका खैरात ना दे और आपने ये कहा है कि बाई तमाम देशों के उपर बड़े उधार होते मगर पता है पाकिस्तान पर उधार कितने स्टैटिस्टिकल है कि आज पमर्चीमा जी आपका ये मुस्कुरा मुस्कुरा कर एक के बाद एक बात सुनना भी एक हुनर है इसको जिन्दा रखिए क्योंकि कम से कम आप जब तक भुलावे में रहेंगे हिंदुस्तान को बहुत जादा चिंता करने की जरूरत नहीं है आईना सामने भी रख दिया ज के का.